वीडियो देखते हुए ब्रेक आए, मजा नहीं आता।
अभी डाउनलोड करें तक ऐप।
नमस्कार, Dilli Tak देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ चैतन्य कुमार। दिल्ली एनसीआर की हवा लगातार खराब हो रही है और bjp इसको लेकर सीएम KEJRIWAL पर लगातार हमलावर है और संभावना ये भी जताई जा रही है कि दिल्ली bjp इस मुद्दे को लेकर अगले आने वाले विधानसभा चुनाव में भी जा सकती है।
बाहर के राज्यों से जो पराली जलने की वजह से धुआं आ रहा है, उसकी वजह से जो प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, उसको ध्यान में रखते हुए सरकार ने 4 नवंबर से 15 नवंबर तक दिल्ली में ऑड इवन लागू करने का ऐलान किया था। आज उसकी लगभग सारी चीज़ें तय हो गई हैं। ये 4 नवंबर से 15 नवंबर तक लागू होगा।
सीएम KEJRIWAL के इस बयान के बाद bjp के नेता Vijay Goel ने इस सिलसिले में क्या कहा वो भी सुनिए।
कि पॉल्यूशन को दूर करने के लिए सरकार ने कोई कदम उठाया हो, चाहे वो कंस्ट्रक्शन डस्ट का बात हो या वो रोड डस्ट की बात हो या वो डीजल के कारण हो या वो मोटर वाहनों के कारण हो या वो यमुना के गंदे से हो या वो कूड़े के जलाने से हो। इसलिए जब उन्होंने कोई कदम नहीं उठाया तो उन्होंने कहा मैं पराली को दोष देता हूँ। इसके लिए जो एनवायरमेंटलिस्ट एक्सपर्ट्स हैं और जो इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे, अ, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है या दूसरे हैं, उनकी भी रिपोर्ट्स को उन्होंने धता बता दिया और कहा कि नहीं पराली से ही होता है, जबकि उनका कहना यह है पराली से ज़्यादा से ज़्यादा 4% से लेकर 10% तक ही पॉल्यूशन होता है और वो भी होता था। अब तो 1100 करोड़ रुपए केंद्र सरकार ने पंजाब और हरियाणा को दिए हैं और वहाँ पर 40,000 मशीनें आ चुकी हैं, तो जाहि-, जाहिर तौर पर पराली के कारण पॉल्यूशन कम है, इंटरनल कारणों के कारण ज़्यादा है, जिसके लिए दिल्ली सरकार यानी कि KEJRIWAL सरकार जिम्मेदार है। KEJRIWAL सरकार हाथ पे हाथ धरे बैठी हुई है, इसलिए पॉल्यूशन बढ़ रहा है। दिल्ली की 1 करोड़ से ज़्यादा की जनता के जीवन से और स्वास्थ्य से खिलवाड़ करने के लिए KEJRIWAL के खिलाफ बड़ा मुकदमा चलना चाहिए।
इस तरह की और वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल Dilli Tak को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर लाइक करें और ट्विटर पर फॉलो करें। धन्यवाद।